आज भी बहुत बातें की जाती हैं कि कैसे मूल अमेरिकी निवासी शामन चील बन जाते हैं यहां तंत्र विज्ञानिकों ने अलग तरह के दरीके विक्सित किये वो दूसरे रूप उठाते हैं और उनसे एक विशेश तरीके से काम करवाते हैं तंत्र विज्ञान के कई आयाम हैं अथर्ववेद पूरा इसी के बारे में हैं मूल अमेरिकी सब्यताओं में ये विश्वास है कि इंसान के जीवन में जानवरों की आत्माओं की एक भूमिका होती है आपके अनुसार जानवरों की उर्जा और इंसानों की उर्जा के बीच क्या संबंध है देखिए कुछ तंत्र विज्ञानों में कुछ चीज़े हैं जो की जा सकती है लेकिन उन चीज़ों को बिलकुल अनावश्यक माना जाता है आध्यात्मिक शेत्र में योगिक शेत्र में इन्हें बिलकुल अनावश्यक और एक पीछे की और कदम माना जाता है इन्हें तंत्र के रूप में किया जाता है हाली में जब हम नेपाल में पैदल यात्रा कर रहे थे तो हम एक ऐसी घाटी में पहुंचे जहां कुछ नेपाली कपीले इस तरह का तंतर कर रहे थे जानवरों के साथ ये बहुत शक्तिशाली प्रक्रियाएं हैं लेकिन ये चीजें महत्वपूर्ण और उप्योगी तब थी जब आधनिक टकनीकें नहीं आए थी क्योंकि आप कुछ चीजें कर सकते थे एक पूरी शामन परंपरा है जिसमे वो आज भी बहुत बातें की जाते हैं कि कैसे मूल अमेरिकी निवासे शामन चील बन जाते हैं, मकھی बन जाते हैं, बेडिया बन जाते हैं खुद को किसी अन्य रूप में बदल देते हैं और कहीं पहुंच जाते हैं तो ये सिर्फ कहानिया नहीं है, ये बिलकुल संभव है कि कोई खुद को इन रूपों में बदल सकता है, अगर वो चाहे तो तो लोगों का मंचाहे रूप लेना अपनी सुवधा के हिसाब से ये कोई नई चीज नहीं है या ये कोई अंसुनी चीज नहीं है ये विश्व के लगभग हर हिस्से में मौजूद है विशेश रूप से इसका काफी प्रचार किया जा रहा है उत्तरी अमरीकियों और दक्षणी अमरीकियों से जोड़ कर इन दिनों शामनों की बाते होती हैं कि वो चील या भेडिये बन जाते हैं ये दो रूप उनके लिए बहुत आम है ये कोई अंसुनी बात नहीं है यहां पर लेकिन इसे निचला समझा जाता है इस संस्कृती में वहाँ उसे उंचा समझा जा रहा है क्योंकि ये आध्यात्म नहीं है ये तंत्र है यहां हमारे तंत्र विज्ञानेक मैं उन्हें विज्ञाने कहता हूँ क्योंकि वो उस तरह के है वे खुद को पक्षी या जानवर में बदलने की चिंता नहीं करते क्योंकि खत्रा है क्योंकि जब आप कोई अन्य रूप लेते हैं तो इस शरीर को सुरक्षित रखना होगा और इसका हमेशा गलत इस्तमाल होगा तो ऐसी घटना हुई हैं कि किसी ने अपना शरीर छोड़ा यहां कुछ सुरक्षा के बीच और मान लीजे चील बनकर कुछ देर ओड़ा पर जब चील वापस आई तो शरीर गायब था अब चील क्या करे एक चील यहां बैठकर बोले मैं एक योगी हूँ बहुत बुरी हालत है क्योंकि आप उड़ नहीं सकते तो आपको लगता है चील बनना बड़ी चीज है चील बनना बड़ी चीज नहीं है वो उपर तो उड़ती है लेकिन हमेशा नीचे देखती रहती है यहां बैठकर उपर देखना अच्छा है बजाए इसके क्यों उपर जाकर नीचे देखा जाए सच में तो यहां तंत्र विज्यानिकों ने अलग तरह के तरीके विक्सित किये यानि वो खुद अलग रूप नहीं लेते वो दूसरे रूप उठाते हैं और उनसे एक विशेश तरीके से काम करवाते हैं वो किसी जानवर को लेते हैं आम तोर पर एक जानवर जिसका काफी इस्तिमाल होता है वो है मुर्गी आपको लगता है यह बेकार है भी हुई ना हो तो मुर्गी के जीवन को खतम कर दीजे और उस जीवन रूप को अपने लिए कुछ चीजें करने के लिए इस्तिमाल कीजिए ना कि आप खुद मुर्गी के शरीर में जाएं आप मुर्गी से काम करवाएं ये एक रिमोट कंट्रोल मुर्गी है रिमोट कंट्रोल मुर्गी इससे बहतर है कि आप खुद मुर्गी बन जाएं क्योंकि आपके मुर्गी बनने से खत्रा है आप अपना शरीर छोड़ कर गए आप मुर्गी बन कर कहीं गए और कुछ करने की कोशिश की और आप किसी की तंदूरी मूर्गी बन गए तो उन्होंने ज्यादा जटिल तरीके विक्सित किये वही चीजें करने के तो हाँ, तंत्र विज्ञान के कई आयाम है एक वेद इसी के प्रती समर्पित है अथर्व वेद पूरा इसी के बारे में अगर आप कुछ चीजों का अभ्यास करना चाहते हैं तो हम कर सकते हैं, लेकिन हम यहां ऐसी चीजों की अनुमती नहीं देते क्योंकि फाइदा क्या है बस यही होगा कि आप ज्यादा भयंकर अग्यान में चले जाएंगे अगर आप दो शरीर बदल सकें ये और वो तो आप और ज्यादा उलच जाएंगे जीवन की प्रक्रिया में उसकी तुलना में जितने आप अभी उलचे हैं इसकी जबरदस शक्ति आपको कई तरीकों से बरबात कर देती तंत्र एक बहुत ही उप्योगी प्रक्रिया थी जब आधुनिक तक्नीक नहीं थे वो इसका इस्तिमाल करते थे कुछ विशेश तरीकों से बहुत एक दुनिया तक पहुँचने के लिए लेकिन ऐसा करने में इतना संखर्ष है पर आज तंत्र उतना महत्वपूर्ण नहीं है क्योंकि लगभग हर चीज जो तंत्र कर सकता है उसे भी कहीं ज्यादा आधुनिक तक्नीक कर रही है आपको बस एक ड्रोन भेजना है या टीवी देखें या आपकी फोन स्क्रीन आपको वो सब बताएगी जो आप जानना चाहते है तो आप जानना चाहते हैं कि बादल कहा है तो पहले आपको कुछ करना पड़ता था अब ये जरूरी नहीं है बस मौसम का चैनल दीखिए मैं कह रहा हूँ ये कोशिश अनावश्यक है तो बहतर है कि आप अपनी जानवर प्राकृती से परे विक्सित होने पर ध्यान दे बजाये इसके कि एक रिष्टा बना ले जानवर प्राकृती से अपने भीतर के जानवर को कैसे दूर करें ये मेरा काम है ये नहीं कि आपको जानवरों से कैसे जोड़ें